आज आपके लिए लाएं है जीमिकन की कड़ी जिसको सूरन भी कहा जाता है और यह उत्रपड़ने इसकी फेमस कड़ी है तो बनाना भी असान है यह आधा किलो के खरीब जो है जीमिकन लिया है और इसको प्रेशर कुप करके दो तीन विसल लगा के उबाद लिया है अच्छे में ग्राइं कर लिए मैशर से मैश कर लिए एक छोटी चमच अजवाइन लेनी है एक बड़ा प्याज पांचे मिच्ची हरी और आठ नो कलिया लसन की उसका पेस्ट बना देना है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसको मस्टर्ड और में बनाएंगे सबसे पहले एक कड ताहि हमारी गरम हो गई है और इसमें डालेंगे एक से तेड़ चमच के करीब सरसो का तेर दो चमच भी डालीजे तब भी चल जाएगा सबसे पहले इसमें डालेंगे पहले इसको गरम कर लें अच्छे से तेल हमारा गरम हो गया है इसमें डालेंगे अजवाइन जब तक बूनना है जब तक किनारों पे तेलना हो जाए अब इसमें डालेंगे आदी छोटी चमच हल्वी जो मिर्च होती है वो डालेंगे तो थाई चमच नमक स्वादन सार डालना है गरम जाला जो है एक छोटी चमच से और साथ में यमचूर पाउडर है एक छोटी चमच अब इसमें डालेंगे जीमी कंद की पेस्ट जो ने ग्राइंड की है मिक्सी में आप मेश कर सकते हो और इसको भी देर से नो मिनाट तक घुलना है कर दो से धाई मिनिट हो पे इसको भूंदें पहले से पानी रखा है गरम होने को तो इसी को डाल देंगे अच्छे से मिलाते हुए तक इसमें गुठली ना पड़े वह अच्छे से मिलाना होता है मैंने थोरा और पानी इसमें डाला है आप पत्री खाना चाते है गाड़ी खाना चाते ही आपकी चॉइस है इसको कुकर में बगाएंगे हाई फ्लेम पर तीन से चार सी की लगवानी है आपने इसको बलट देंगे इसको कवर कर दें और हाई फ्लेम पर तीन से चार सीटी आपने इसको लगाने है कड़िया हमारी पग गई है खोल के चेक कर लिए बहुत बढ़िया पग गई है इसको चार विसल होने लगवाई है और हाई फ्लेम पर लगाई है अबस एक इसका तड़का थ्यार करना है करना है करना है कुशिए कुशिए इसका दर्गाम धेसी घी में लगाएंगे प्लेम लो रखनी है सबसे पहले डालेंगे इसमें लसन कटा वुए दो कलिया लसन की है बस ज्यादा नहीं डाल दीगे लसन नमारख हो गया है इसके साथ ही डालेंगे अजवाइं आधी चोटी चमच्छ साबत लालमिच तोड़के डाल देंगे उसके साथ ही जाएगा इसमें कश्मीरी लालमिच यह आधी चोटी चमच्छ करीब है थोड़ी सी हल्दी और इसको मिक्स कर देंगे बस गैस को बंद कर देंगे इतना ही करना था हमें और इसका एक तड़का हिए हमारी जीमीकन की कढ़ी बनकर तियार हो खाने में बहुत बढ़िया होती है और इसको को चावलल के साथ और रोटी खा सकते हो वैसे तो इस बर स्पेशली दीवाली के दिन ही बनाई जाती है रात के दाइम तो आप कभी भी बना सकते हो खाने में बहुत बढ़िया और आशा करती हूं आप सबको बहुत पसंद आएगी तो कैसी लगी आज की वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले फिर मिलते हैं एक नई वीडि की बहुती की commende की मिलते हैं एक की कि अजीओ जएगी मुड़ी